हेलो एंड नमस्कार। अगर आप भारत में क्या चल रहा है उसमें इंटरेस्टेड हैं, अगर आप अपनी फाइनेंशियल नॉलेज बढ़ाना चाहते हैं, भारत के फेस्टिवल्स के बारे में जानना चाहते हैं और अपनी नॉलेज को इंक्रीज़ करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इमीडिएटली। तो आज जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे वो है सुकन्या समृद्धि योजना। उससे पहले एक ज़रूरी सूचना, जिनके पास ये खाता ऑलरेडी है, जिन्होंने ये खाता पहले से खोल रखा है, तो सरकार ने 31 मार्च 2020 की जो तारीख है वो बढ़ाकर 30 जून 2020 कर दी है। अगर आपने अपने खाते में पिछले साल पैसे नहीं जमा कर पाए तो आप 30 जून 2020 तक एक ही बार में अपना पैसा जमा कर सकते हैं, जितना भी आप करना चाहें, तो उसमें कोई भी पेनल्टी या किसी भी तरह का दंड आपको नहीं लगेगा। तो आइए जानते हैं कि सुकन्या समृद्धि योजना क्या है। यह योजना भारत सरकार ने बेटियों की शिक्षा और उनकी शादी के लिए पैसा इकट्ठा करने के लिए बनाई है। तो इस अकाउंट को आप 250 रुपये मात्र से खोल सकते हैं और छोटी छोटी बचत से आप उसकी शादी के लिए या उच्च शिक्षा के लिए पैसा जोड़ सकते हैं। इस अकाउंट को ये ध्यान में रखते हुए बनाया गया है कि आम आदमी भी इस अकाउंट में, इस खाते में पैसा निवेश कर सके, इस योजना का फ़ायदा उठा सके। यह स्कीम उन लोगों के लिए बहुत बढ़िया है जो शेयर मार्केट में पैसा नहीं लगाना चाहते और थोड़े थोड़े पैसे जमा करके अपने बच्चों की शादी या उच्च शिक्षा के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं। यह खाता जन्म से 10 साल तक की बच्चियों का ही खोला जा सकता है और मात्र 250 रुपये से ये खाता खोला जा सकता है। एक साल में ज़्यादा से ज़्यादा आप इसमें 1.5 लाख रुपए की राशि निवेश कर सकते हैं और कम से कम 250 रुपये इसमें जमा करना ज़रूरी है। सुकन्या समृद्धि अकाउंट किसी भी डाकखाने या कमर्शियल बैंक की ब्रांच में खोला जा सकता है। यह खाता आपकी बेटी के 21 साल होने तक या 18 साल की उम्र के बाद उसकी शादी होने तक चलाया जा सकता है। जब आपकी बेटी 18 साल की हो जाए और उसकी उच्च शिक्षा के लिए आपको अगर पैसा चाहिए तो इस खाते में से 50% पैसा आप निकाल के उसकी शिक्षा के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। यह खाता बच्ची के माता पिता या उसके कानूनी अभिभावक, लीगल हायर्स ही खोल सकते हैं। एक बच्ची के लिए एक ही खाता खोला जा सकता है और उसमें पैसा जमा किया जा सकता है। एक बच्चे के लिए दो खाते नहीं खोले जा सकते। यह खाता खोलने के समय पर बच्ची का जन्म सर्टिफिकेट देना अनिवार्य है बैंक या पोस्ट ऑफिस में जहां भी आप खोल रहे हैं। जैसा कि मैंने पहले बताया कि ये खाता सिर्फ 250 रुपये से खुल जाएगा। उसके बाद आप इसमें 100 रुपये के मल्टीपल्स में पैसा जमा कर सकते हैं। कम से कम 250 रुपये एक साल में जमा कराना ज़रूरी है और एक वित्तीय वर्ष में, फाइनेंशियल ईयर में 1.5 लाख से ज़्यादा आप नहीं जमा करा सकते। इस खाते में 15 साल तक पैसा जमा कराया जा सकता है। अब इसको समझने की कोशिश करते हैं कि अगर आपकी बेटी 9 साल की है तो 24 साल की उम्र तक पैसा जमा कराया जा सकता है। 24 से 30 साल की होने तक या खाता मैच्योर होने तक आपको उस जमा रकम पर ब्याज मिलती रहेगी।
और अगर आप किसी साल इस खाते में पैसे नहीं जमा करा पाए तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, आप 50 रुपये पेनल्टी भर के इस खाते को दोबारा से शुरू कर सकते हैं। और अगर आप वो पेनल्टी नहीं भरते हो तो भी ये इसमें पैसा आपका सेफ़ रहेगा, लेकिन सिर्फ आपको पोस्ट ऑफिस के ब्याज मिलकर, जो कि तकरीबन 4% के आसपास है, आपका पैसा वापस दे दिया जाएगा। इस खाते में पैसा जमा कराना बहुत ही आसान है। आप चाहे कैश जमा करा सकते हैं, चेक दे दीजिए, डिमांड ड्राफ्ट या कोई भी ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो बैंक मान लें उससे आप पैसा जमा कर सकते हैं। इसमें इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसफ़र भी किया जा सकता है, आप इंटरनेट बैंकिंग यूज़ करके इसमें पैसा जमा कर सकते हैं। अगर आपने चेक से पेमेंट करी है या डिमांड ड्राफ्ट से पेमेंट करी है तो जिस दिन वो चेक पास होके आएगा उस दिन से आपको ब्याज मिलनी शुरू होगी। लेकिन अगर आपने इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसफ़र की है, ऑनलाइन ट्रांसफ़र किया है, तो उसी दिन से आपके खाते में उस रकम के ऊपर ब्याज मिलनी शुरू हो जाएगी। अब हम देखते हैं कि सुकन्या समृद्धि योजना में ब्याज कैसे मिलता है। तो ब्याज सरकार हर तिमाही में, हर 3 महीने के बाद डिक्लेयर करती है। हर क्वार्टर का अलग ब्याज होता है। अभी अप्रैल से जून 2020 का जो ब्याज दर है वो 7.6% घोषित किया गया है सरकार के द्वारा। तो अब हम देखते हैं कि अगर आप 1000 रुपये महीना इस स्कीम में लगाना शुरू करते हैं और ब्याज दर 7% 60 ही रहता है तो आपके कितने पैसे हो जाएंगे। तो कुल आपकी जेब से जाएगा 1,68,000 रुपये और आपके 21 साल में जो आपके पैसा जमा हो जाएगा ब्याज मिलाकर वो 5,07,407 रुपये हो जाएंगे। और अगर आप 2000 रुपये महीना देते हो तो 3,36,000 रुपये कुल आपकी जेब से जाएंगे और 10,14,814 रुपये आपके खाते में जमा हो जाएंगे। अगर आप 3000 रुपये महीना देते हो तो कुल आपकी जेब से जाएगा 5,04,000 रुपये और आपके 21 साल में जो मैच्योरिटी बनेगी वो 15,22,000 रुपये की बनेगी। अगर आप 4000 रुपये महीना देते हो तो आपकी जेब से जाएगा 6,72,000 रुपये और आपकी कुल राशि बन जाएगी 21 साल पे 20,29,000 रुपये। अगर आप 5000 रुपये महीना देते हो तो कुल आपकी जेब से जाएगा 8,40,000 रुपये और आपके 21 साल में हो जाएंगे 25,37,000 रुपये। और अगर आप 1 लाख रुपये साल का भरते हो तो कुल 14 लाख रुपये आपकी जेब से जाएगा और 42,28,000 रुपये की मैच्योरिटी 7% 60% के हिसाब से आपके जमा हो जाएगी। अगर आप 10,000 रुपये महीना मतलब 1,20,000 रुपये साल का लगाते हैं तो कुल आपकी जेब से जाएगा 16,80,000 और आपके 21 साल में मैच्योरिटी बनेगी 50,74,000 रुपये। अगर आप 1.5 लाख रुपये पूरा भरते हो तो आपकी जेब से जाएगा 21 लाख रुपये और आपको 21वें साल 63,42,000 रुपये की मैच्योरिटी मिलेगी, जो कि बिल्कुल टैक्स फ्री है। अब हम बात करते हैं कि इनकम टैक्स का क्या बेनिफिट मिलता है सुकन्या स्कीम में। तो जो भी आप पैसा 1.5 लाख रुपए तक जमा करेंगे उसके ऊपर आपको 80C के तहत छूट मिलेगी और जो मैच्योरिटी आपको मिलेगी 21 साल के बाद वो बिल्कुल टैक्स फ्री है, उस पर आपको कोई भी इनकम टैक्स नहीं देना है। तो अब देखते हैं कि 21 साल से पहले इस खाते को बंद किया जा सकता है तो उसके क्या नियम हैं। तो पहले ही नियम यह है कि अगर तो खाता धारक की मृत्यु हो जाए तो उसका डेथ सर्टिफिकेट सबमिट करके इस खाते को बंद किया जा सकता है। दूसरे मामले में अगर किसी को 5 साल इस खाते को हो गए हैं और कोई बीमारी लग गई है जिससे उसकी जान को ख़तरा है तो इस खाते को बंद किया जा सकता है। इसके अलावा भी इस खाते को 5 साल चलाने के बाद बंद किया जा सकता है, लेकिन उसमें फिर ब्याज जो है वो सेविंग अकाउंट की मिलेगी, सुकन्या समृद्धि योजना का ब्याज जो है वो नहीं दिया जाएगा। तो अब देखते हैं कि क्या इस अकाउंट को ट्रांसफ़र किया जा सकता है। तो बिल्कुल समृद्धि योजना खाता कहीं भी आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं, किसी भी और दूसरे बैंक में या डाकघर में। इसका आपको सबूत देना पड़ेगा। अगर आप कोई भी सबूत नहीं देते हैं ट्रांसफ़र का तो आपको 100 रुपये की फ़ीस चुकानी पड़ेगी, और अगर आपने प्रूफ दे दिया कि आप क्यों ट्रांसफ़र ले रहे हैं तो आपको कोई भी पैसा नहीं देना पड़ेगा, ये फ्री में ही आपका अकाउंट ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो अब देखते हैं कि क्या इसमें से पार्शियल विड्रॉल निकाला जा सकता है मैच्योर होने से पहले। तो बिल्कुल सुकन्या समृद्धि योजना से आप पैसा निकाल सकते हैं। दो ही सूरत में ये पैसा मिलेगा, या तो आपके बच्चे की उच्च शिक्षा के लिए या फिर उसकी शादी के लिए। आप पिछले साल तक का जो बैलेंस है उसका 50% आप निकाल सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपकी बेटी का 18 साल का होना बहुत ज़रूरी है और ये आवेदन लिखित में करना पड़ेगा और साथ में प्रूफ लगाना पड़ेगा एजुकेशन फ़ीस वगैरह कितनी है और उतनी ही रकम निकलेगी। अब सवाल ये है कि ये खाता मैच्योर कब होगा। तो सुकन्या समृद्धि योजना आपकी बेटी के 21 साल पूरा होने पर या उसकी शादी होने पर मैच्योर हो जाएगी। अगर जिसका खाता है उस लड़की की शादी 21 साल से पहले हो जाती है तो उस खाते में फिर रकम जमा नहीं करी जा सकती। अगर 21 साल से पहले खाता बंद कराया जा रहा है तो खाता धारक को एफिडेविट देना पड़ेगा कि उसकी उम्र 18 साल से कम नहीं है। और NRIs Sukanya Samriddhi Yojana में खाता नहीं खोल सकते हैं। अगर किसी ने अपनी बेटी के नाम पर खाता खोला है और बाद में वो किसी और देश की नागरिकता ले लेती है तो उस दिन से उसका ब्याज बंद हो जाएगा। मुझे उम्मीद है कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। हमने PPF और सुकन्या समृद्धि स्कीम दोनों को अपनी दो अलग अलग वीडियोस में एक्सप्लेन किया है। अगर आपको अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और लोगों के साथ शेयर करिए। Thank you very much.